हेलो गाइस, आज हम इस tailwind CSS वाले पार्ट में ये देखेंगे कि आप tailwind CSS को यूज कैसे करेंगे, tailwind CSS का सेटअप कैसे करेंगे। Tailwind CSS का सेटअप करने के लिए दो चीजें होती है, या तो आप tailwind CSS को CDN के थ्रू यूज कर सकते हैं, पहला पार्ट, और दूसरा पार्ट यह है कि tailwind CSS को आप CLI command line interface के थ्रू इंस्टॉल कर सकते हैं। CLI के थ्रू अगर आपको tailwind CSS install करके यूज करना है तो आपके सिस्टम में Node.js होना चाहिए, तब आप Tailwind को क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो एज ए पैकेज। तो हम दोनों प्रोसेस को क्या करेंगे, क्लियर करेंगे, क्योंकि यूज जब तक हम नहीं करेंगे तब तक आगे का पार्ट नहीं चलेगा। तो अभी हमारा पहला प्रोसेस है कि आप tailwind CSS को बाय CDN कैसे ऐड करोगे। आपको CDN का यूज करके tailwind CSS को क्या करना है, इंप्लीमेंट करना है। देखिए CDN content delivery network एक URL होगा जिसको आप पास करके tailwind CSS को यूज कर सकते हैं। तो चलिए हम प्रैक्टिकली इसको क्या करते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं। देखिए मैंने एक फोल्डर बना रखा है tailwind CSS और मैं इसके अंदर क्या कर रहा हूँ, एक फोल्डर बना रहा हूँ CDN और यहाँ पे मैंने Tailwind लिखा, तो आपको पता चल जाएगा कि मैं CDN के थ्रू इसके अंदर क्या कर रहा हूँ, काम कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके एक फाइल बना रहा हूँ, थोड़ा सा जूम कर देते हैं जिससे आप लोगों को समझ में आएगा। मैंने फाइल बना दी index.html। ये मेरी एक HTML की फाइल है। इस HTML file में tailwind CSS को यूज करना है। तो tailwind CSS को अगर आपको CDN के थ्रू यूज करना है तो ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आपको बहुत कम मेहनत में ये सारी चीजें होने वाली है। तो आप बेसिक स्ट्रक्चर ले लीजिए, ये बेसिक स्ट्रक्चर है जो आपने पास कर दिया। आप tailwind CSS के डॉक्यूमेंटेशन पे जाइए, ये मैं tailwind CSS के क्या कर रहा हूँ, डॉक्यूमेंटेशन पे जा रहा हूँ। ब्राउजर पे जाना है, ब्राउजर पे जाके यहाँ पे आपको ओपन करना है और यहाँ पे ओपन करके tailwind CSS को क्या करना है, ढूंढना है। Tailwind CSS की ऑफिशियल वेबसाइट आपको मिलेगी, यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे ऑप्शन है कि आपको CLI के थ्रू करना है, पोस्ट CSS के थ्रू करना है, फ्रेमवर्क गाइड के थ्रू करना है, कैसे करना है। ये हम CLI का भी ऑप्शन क्या करेंगे, अभी यूज करेंगे, पता चल जाएगा कि आप कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। अब देखिए, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे प्ले CDN पे जाना है। प्ले CDN पे जैसे ही जाएंगे तो tailwind CSS आपको क्या बोलता है कि केवल आप ये स्क्रिप्ट वाली लाइन ऐड कर दो। अब आपके मन में आएगा कि सर स्क्रिप्ट टैग हमें कैसे स्टाइल दिलवाएगा। जब ये स्क्रिप्ट टैग एग्जीक्यूट होता है तो ये CSS बना देता है, मतलब ये एग्जीक्यूट करके एक इंटरनल CSS बना के आपके पेज पे रख देता है। तो केवल ये लाइन आपको यहां से क्या करनी है, कॉपी करनी है और कॉपी करने के बाद यहां जाना और यहां जाके इसको पेस्ट कर देना है। जब आप इसको पेस्ट करेंगे, पेस्ट करने के बाद आप इसको लाइव सर्वर पे मूव कर दीजिए, जिससे आप इसका आउटपुट देख पाएंगे। जैसे ही आपने लाइव सर्वर पे मूव किया, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करके आपको यहाँ पे हेड के अंदर जाना है और यहाँ पे देखिए स्टाइल टैग में tailwind CSS का पूरा कोड आ जाता है। ये देखिए स्टाइल के अंदर tailwind CSS का पूरा कोड आपके पास आ गया।
अब आप कहोगे सर क्या एक्चुअल में Tailwind आया है? आया है। अगर आपको यूज करना है तो आप एक काम करो, आप H1 tag लगाओ। Tailwind CSS आते ही सारी जितनी भी टैग्स होते हैं, H1, P, heading, जितने भी टैग होते हैं सब अपने बिहेवियर को छोड़ देते हैं। हेडिंग आपको पता है H1 tag सबसे बड़ा होता है आपके पेज के अंदर। H1 अभी कोई भी प्रॉपर्टी लेके नहीं आएगा। देखिएगा मैं यहां पे जाके दिखाता हूं, कोई भी प्रॉपर्टी लेके नहीं आया। मैंने 200 पे जूम कर रखा है इसलिए आपको बड़ा दिख रहा होगा, ये 100 है। ऐसा तो H1 कभी नहीं होता है, ये तो पैराग्राफ जैसा भी नहीं है। तो एक्चुअली Tailwind क्या करता है, सारी जो भी डिफॉल्ट टैग्स होते हैं उनकी प्रॉपर्टी को हटा देता है। आपको इसको दे के क्या करना पड़ेगा, डिजाइन करना पड़ेगा। जैसे आप कहेंगे सर डिजाइन करके दिखाइए, बहुत सिंपल लॉजिक है। मैंने बोला मुझे ना इसका टेक्स्ट बड़ा करना है, क्लास यहाँ पे एक क्लास होती है टेक्स्ट 2XL करके, यहाँ पे एक क्लास होगी या 3XL, आप इसको यूज कर सकते हैं। आप जाके देखिए फॉन्ट का साइज बड़ा हो जाएगा। फॉन्ट का साइज क्या हो गया, बड़ा हो गया। एक एग्जांपल दे रहा हूं मैं, ऐसी मैं 4XL करूंगा और थोड़ा बड़ा हो जाएगा, ये देखिए थोड़ा और बड़ा हो गया। तो एक्चुअली ये क्लास क्या प्रॉपर्टी लेके आ रही है वो तो बात की बात है, मैं तो आपको ये बता रहा हूं कि Tailwind हमारे पेज पे लग चुका है। अब आप कहेंगे सर कलर रेड कर दीजिए, टेक्स्ट डैश रेड, रेड में भी बहुत वैरायटी है, 900 लिखेंगे तो आपके सामने डार्क रेड होगा देखिए, और अगर आप यहाँ पे 500 लिखेंगे तो थोड़ा लाइट रेड होगा, रेड जैसा रेड है, डार्क करना है तो 900। अब देखिए यहाँ पे आपके पास फॉन्ट बोल्ड नाम की भी क्लास है जो इसको बोल्ड कर देगी, फॉन्ट बोल्ड करेंगे ये बोल्ड हो जाएगा। तो एक्चुअली ये क्लासेस आपको बताई जाएंगी, मतलब मैं आपको ये बता रहा हूं कि सीडीएन का यूज करके हमने Tailwind को यहाँ पे लगा लिया। ये सीडीएन जब हमने लगाया तो ये एक स्क्रिप्ट टैग का पार्ट है, मगर ये पीछे एग्जीक्यूट करके एक इंटरनल सीएसएस आपके सामने बना देता है, और फिर आप क्लासेस को यूज करके क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। ये पहला स्टेप है जो आपके सामने यहाँ पे रखा हुआ है। मैं इसको थोड़ा आपके सामने जूम कर देता हूं जिससे आप इस लॉजिक को क्या कर पाओगे, समझ पाओगे। ये स्टेप देखिए, एक और फाइल है आप लगा सकते हैं https cdn tailwindcss.com plugins form, ये वाली लाइन ऐड करके भी आप कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस को भी बुला सकते हैं। इसकी कहानी हम आगे देखेंगे, अभी नहीं देखेंगे। अभी आपको ये पता चल गया कि सीडीएन कैसे ऐड होता है। अब दूसरा तरीका है कि आपको अपने सिस्टम में Node.js को इंस्टॉल करना पड़ेगा। मतलब ये कमांड लाइन इंटरफेस के थ्रू हमें Tailwind को क्या करना, इंस्टॉल करना। ये तरीका है तो बहुत आसान, मगर सबसे पहली कहानी क्या है कि आपको अपने सिस्टम में Node.js को इंस्टॉल करना पड़ेगा। जब तक आप Node.js को अपने सिस्टम में इंस्टॉल नहीं करेंगे तब तक आप इस प्रोसेस को इंप्लीमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि Tailwind अब आपके फोल्डर में आएगा। अभी हमने सीडीएन लगा दिया, मैं चाहता हूं कि Tailwind मेरे फोल्डर में आ जाए। तो सबसे पहली चीज है कि आप Node.js को क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आप यहां जा सकते हैं, Node.js की ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं। यहां जाएंगे, जाते ही आपके सामने दो वर्जन आएंगे, देखिएगा, एक LTS और एक करंट। LTS का मतलब होता है लॉन्ग टर्म सपोर्ट। LTS मतलब बहुत ज्यादा डेवलपर ने यूज किया है। आप इसको यहां से डाउनलोड करके जैसे सारे सॉफ्टवेयर आप इंस्टॉल करते हैं आप इसको भी इंस्टॉल कर सकते हैं, क्योंकि मेरे सिस्टम में ऑलरेडी Node.js install है। जब आप Node.js को इंस्टॉल करेंगे, मैं आपको क्लियर कहानी बता रहा हूं कि जब आप Node.js को इंस्टॉल करोगे तो Node.js को इंस्टॉल करते ही आपके पास दो ऑप्शंस आएंगे। जैसे देखिए, Node.js install करने के बाद आपके पास दो चीजें आएंगी, एक आएगा NPM, NPM की फुल फॉर्म होती है नोड पैकेज मैनेजर, एक आएगा NPX, NPX का मतलब होता है नोड पैकेज एग्जीक्यूटर।
NPM या NPX का यूज करके आप tailwind CSS को क्या कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए एक्चुअली यूज NPM और NPX का आगे बताया जाएगा, मतलब अभी मैं NPM और NPX की बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि ये रिएक्ट में भी बहुत काम आता है, ये Node.js में भी बहुत काम आएगा, आगे चल के ये बड़े लेवल पे यूज होगा। अभी मान लीजिए कि आपने Node.js install किया और आप NPM की हेल्प से tailwind CSS को इंस्टॉल करने वाले हैं। इंस्टॉल करने का क्या लॉजिक होगा, क्या प्रोसेस होगा, वो सारी चीज हम अभी क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। Tailwind CSS को आप इंस्टॉल करोगे और इसको फिर आप क्लियर करोगे कि कैसे क्लियर करना है, वो मैं अभी बताऊंगा। तो एक्चुअल में सबसे पहला पॉइंट तो यही है कि Node.js आपके सिस्टम में होना चाहिए। अगर Node.js आपके सिस्टम में नहीं है तो आप Tailwind को इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे। चलिए देखिए, CDN का यूज करके काम करिए, मगर CDN बड़े लेवल के लॉजिक के लिए नहीं बना हुआ। अगर आपको बड़े लेवल के लॉजिक का यूज करके प्रोजेक्ट को बनाना है तो Tailwind आपके फोल्डर में होना चाहिए। देखिए कैसे चलेगा, मैं आपको बताता हूं। देखिए देखो, आप यहां से डाउनलोड कर लेना, डाउनलोड करके इसको डबल क्लिक करके आप इंस्टॉल कर लेना, जैसे आप सारे सॉफ्टवेयर करते हैं। जैसे अगर किसी को नहीं पता है तो आइडिया दे रहा हूं। इसको डाउनलोड करिएगा, डाउनलोड करके इसको इंस्टॉल करिएगा, डबल क्लिक करेंगे तो आपके सामने ओपन आ जाएगा। नेक्स्ट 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 करते रहिएगा और पूरा ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट होगा आपके सामने, और CMD में जाके मैंने चेक किया क्या हमारे पास नोड आया है। नोड इंस्टॉल होने के बाद चेक करना है आपको, यहां पे लिखना नोड -v, node आ गया है 20.11.1 है, ठीक है, ये आ गया है। क्या npm आया है, npm -v, npm का वर्जन पता चल जाएगा। npm का वर्जन 8.13 आ चुका है। क्या npx आया है, ये भी ध्यान रखना, ये तीनों चीजों को चेक करना है। अगर ये चेक नहीं कर रहे हैं तो आप फंस जाओगे, मतलब आपको लगेगा कि हमारा नोड इंस्टॉल हो चुका है, मगर एक्चुअल में आपके सिस्टम में नोड इंस्टॉल नहीं हुआ है। नोड का वैसे बहुत बड़ा काम होता है, जावास्क्रिप्ट को आपके लोकल सिस्टम में चलाने की परमिशन भी नोड देता है, मगर उसके बारे में मैं बात नहीं करूंगा अभी। नोड फिलहाल मेरे लिए ये काम करेगा, ये मुझे दो चीज देगा, npm देगा और npx देगा। npm का मतलब नोड पैकेज मैनेजर, एक रोल है जो पैकेज को इंस्टॉल करने का काम करता है। तो Tailwind को मैं एज ए पैकेज अपने फोल्डर में क्या करूंगा, इंस्टॉल करूंगा। ये चीज होने वाली है। अब आप कहां करने वाले वो बताइए। तो मैं डेस्कटॉप पे जाता हूं, डेस्कटॉप पे जाके वेब डेवलपमेंट है, ये Tailwind है, ठीक है। Tailwind CSS के अंदर मैं यहाँ पे एक फोल्डर बनाता हूँ। देखिए मैं आपको समझाता हूँ, मैं यहाँ पे एक फोल्डर बनाता हूँ CLI Tailwind, मतलब CLI के थ्रू मैं Tailwind को क्या करूंगा, यूज करूंगा Tailwind CSS। थोड़ा ना प्रोसेस अलग है तो थोड़ा प्रोसेस आपको समझना पड़ेगा। इसको मैं यहां से क्या करता हूं, यहां पे ओपन कर देता हूं। मतलब हमारा जो प्रोसेस चलेगा वो प्रोसेस किस पे चलेगा, ब्लैक स्क्रीन पे ही चलेगा। इंस्टॉलेशन करने का तरीका ब्लैक स्क्रीन पे ही होगा। ये मेरा वो फोल्डर है जिसके अंदर मुझे काम करना है, ठीक है। ये Tailwind CSS main folder है। CLI Tailwind का मतलब है मुझे CLI के थ्रू Tailwind को इंस्टॉल करना है। Tailwind के डॉक्यूमेंटेशन पे आपको जाना है, जाना ही है। यहां जाएंगे आप, जाएंगे तो यहां पे ऑप्शन है Tailwind CLI। सबसे पहले क्या करना है, npm install tailwind, मतलब npm install d tailwind css, इसको कॉपी करना है और कॉपी करके आपको इसके आगे लिख देना है। पहली चीज देखिए इस PPT में भी दिया हुआ है जिससे आप ये रिलेट कर पाओगे कि हम सही कर रहे हैं। देखिए ये इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद मतलब इंस्टॉल कर लिया आपने, और एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल क्रिएट करनी है। कॉन्फ़िगरेशन फाइल क्रिएट करने की भी कमांड दी हुई है। कॉन्फ़िगरेशन फाइल क्रिएट करने का मतलब npx tailwind css init। ये क्या करेगा, एक tailwind CSS की कॉन्फ़िगरेशन फाइल बना देगा, ऐसी फाइल बना देगा। ये कॉपी करिए और कॉपी करके यहाँ पे क्या करिए, पास करिए। पास करते ही ऐसी एक फाइल बना देगा। इस फोल्डर के अंदर जाइए, देखिए एक फाइल बन जाएगी यहाँ पे tailwind.config बन गई ये फाइल। package.json और ये package lock.json यहाँ पे बन चुका है। package.json के अंदर tailwind CSS आ चुका होगा। नोड मॉड्यूल के अंदर आपका tailwind पड़ा होगा, मैं ये बता रहा हूं क्योंकि हम npm के थ्रू कोई भी पैकेज इंस्टॉल करते हैं तो नोड मॉड्यूल में जाता है। ये जो प्रोसेस है ना, ये प्रोसेस रिएक्ट के साथ में ज्यादा यूज होगा, मगर फिर भी मैं आपको तरीका बता रहा हूं जिससे आप इस पे काम कर पाए। इतना हो गया, इतने में कहीं डाउट नहीं होगा आपका। चलो आगे चलते हैं। आगे का प्रोसेस क्या है, देखिए आगे के प्रोसेस में ये बोला गया इतना आपने काम कर दिया। ये कॉन्फ़िगरेशन फाइल में आपको ये कोड कॉपी पेस्ट करना है, यहां से ये कोड लेना है। ये कॉन्फ़िगरेशन फाइल में कह रहा है कि कोई एक SRC नाम का फोल्डर होगा, उसके अंदर कोई और भी फोल्डर हो सकता है, उसके अंदर सब फोल्डर भी हो सकता है। आपको HTML और जावास्क्रिप्ट की फाइल पे tailwind को यूज करना है। ये कोड कॉपी करना है, कॉपी करके ध्यान दीजिएगा, कॉपी करके आपको इसके अंदर पेस्ट करना है। मैं यहां जाता हूं और इसके अंदर इसको हटा के पेस्ट कर देना है, इतना कर देना है। इतना करने के बाद देखिए यहां तक का हमारा प्रोसेस कंप्लीट है। पहले प्रोसेस में हमने tailwind को इंस्टॉल किया, ठीक है। दूसरे प्रोसेस में tailwind की कॉन्फ़िगरेशन फाइल जनरेट की। तीसरे प्रोसेस में हमने tailwind के कॉन्फ़िगरेशन में ये बताया कि ये फाइल पे आपको सपोर्ट करना है, इस फोल्डर में और इस फाइल पे आपको क्या करना है, सपोर्ट करना है। और फिर हमने क्या किया, एक फोल्डर बनाया यहाँ पे SRC नाम का। वो बोल रहा है कि एक SRC नाम का आपको फोल्डर बनाना है। SRC नाम के फोल्डर के अंदर एक फाइल बनानी है आपको input.css। ये फाइल आपको क्या करनी है, बनानी है, बना दिया हमने input.css। और इस फाइल के अंदर ये कोड लिखना है। ये देखिए लिखा हुआ है SRC नाम का फोल्डर होगा, उसके अंदर input.css file बनानी है। ये 3 लाइन का कोड आपको यहां पे लिखना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअल में होता क्या है ना, इस इनपुट में आप tailwind की कॉन्फ़िगरेशन के 3 कंपोनेंट्स यहां पे पास कर रहे हो। मतलब देखिए एक बेस कंपोनेंट और एक यूटिलिटी पास कर रहे हो। एक्चुअली tailwind क्या करेगा, input.css को कन्वर्ट करेगा और कन्वर्ट करके एक फाइल जनरेट करेगा जिसका नाम होगा output.css। ये पूरा कोड उठा के output.css में डाल देगा। मतलब एक्चुअली एक कॉन्फ़िगरेशन चलाएगा, उस कॉन्फ़िगरेशन के थ्रू आपका पूरा कोड जनरेट होगा और एक फाइल बनेगी output.css, उसमें जनरेट हो जाएगा। ये काम करने के लिए एक लाइन लिखनी है जो यहां पे है, देखिए ये लाइन हमें क्या करनी है, लिखनी है। देखिए ये रहा, देखिए ये दिया हुआ, देखिए npm tailwind css i src के अंदर input.css file पड़ी है, उसको पढ़ो और उसको पढ़ के अपना उसको वॉच करो और वॉच करके output.css में उसको डाल दो। मतलब उसका पूरा डेटा उठा के किसमें डाल दो, output.css में डाल दो। मतलब इनपुट को एग्जीक्यूट करो और उसको एग्जीक्यूट करके उसका पूरी CSS की फाइल किसमें डाल दो, output.css में। और ये जो वॉच नाम की कमांड है ना, वॉच नाम की कमांड ये बताएगा कि कोई अगर आपने नया काम किया, कुछ भी नया काम किया, वो आउटपुट में डालता रहेगा। आउटपुट में क्या होगा, डालता रहेगा। केवल इतना सा काम करना है, यहां से जाना है और यहां जाके इसको कॉपी करना है और कॉपी करके इसको भी कमांड प्रॉम्प्ट पे, फोल्डर सेम होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, फोल्डर सेम, यहां जाना है और यहां जाके एंटर कर देना है। एंटर करेंगे, एंटर करते ही हमारी फाइल बन जाएगी। फाइल बन गई होगी, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको जाके दिख जाएगी। आप जाइएगा SRC के अंदर output.css बन गई है।
और इसके अंदर CSS का कोड आ चुका है, देखिए आ चुका है, बहुत बढ़िया, हमारा output.css आ चुका है, मतलब इनपुट से जनरेट होके output.css बन गई। अब आपको src के अंदर ही एक फाइल बनानी है जिसका नाम क्या रखना है, index.html या कोई भी नाम जिसमें आपको काम करना है। इसके अंदर ही हम क्या करेंगे, पूरा प्रोजेक्ट बनाएंगे। तो ये जो सेम कोड है आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे दिया हुआ है, ये पूरा सेम कोड यहां से कॉपी करिएगा और कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। और यहाँ पे कौन सी फाइल कनेक्ट हो रही है, देखिए आउटपुट, और आउटपुट में डेटा किसने डाला, इनपुट ने। और इनपुट को 3 लाइन का कोड किसने प्रोवाइड किया, टेलविंड कॉन्फ़िगरेशन ने। कॉन्फ़िगरेशन किससे जनरेट हुआ, npm i tailwind d, और हमने जो इंस्टॉलेशन किया उससे जनरेट हुआ। मतलब हमने इसका यूज करके जो प्रोसेस चलाया npm install i d tailwind css, इसका यूज करके जो प्रोसेस बना उस प्रोसेस से एक कॉन्फ़िगरेशन बना, उस कॉन्फ़िगरेशन में हमने बताया कि इस इस फाइल पर सपोर्ट करना है। input.css हमने खुद क्रिएट की और ये 3 लाइन का कोड दिया। और यहाँ पे इस लाइन को रन करने के बाद जो आपका इनपुट था वो इनपुट एक कोड जनरेट करके आउटपुट में डाल देता है, और हमें output.css को यहाँ पे क्या करना है, लगाना है। बाकी का प्रोसेस सेम है, आप चला सकते हैं जैसे आपको लगता है कि सर चला के दिखाइए। मैं यहां से इस फाइल को क्या कर रहा हूं, रन कर रहा हूं, आपके सामने चीजें क्लियर हो जाएंगी। देखिए मैं यहां से इस फाइल को क्या कर रहा हूं, रन कर रहा हूं, आपके सामने चीजें क्लियर और आ चुका है। आप कहेंगे सर एक्चुअल में आ चुका है, जाके देखिए टेक्स्ट रेड और यहाँ पे सजेशन भी आ रहे हैं। अब आप कहेंगे सर सजेशन कैसे आए? एक्चुअली जब आप CDN add करते हो तो सजेशन नहीं आते, और जब आप इंस्टॉलेशन करके काम करते हो तो सजेशन आते हैं, रेड हो गया। उस सजेशन के लिए आपको यहाँ पे एक एक्सटेंशन ऐड करना पड़ेगा जिसका नाम है टेलविंड CSS। देखिए ये एक्सटेंशन लगाना पड़ेगा, ये दोनों लगा लीजिएगा, टेलविंड CSS intelligence और टेलविंड CSS docs, ये दोनों आपको क्या करना है, लगाना है, जिसका यूज करके आप यहाँ पे सजेशन मांग सकते हैं। अब आप कोई भी काम कर सकते हैं। तो प्रोसेस थोड़ा सा टेढ़ा है, उस टेढ़े प्रोसेस में आपको ज्यादा काम नहीं करना। आपको सबसे पहले नोड इंस्टॉल करना, पहला प्रोसेस। नोड इंस्टॉल करके आपको एक फोल्डर बनाना है जहां पे हमें काम करना है। तो मैंने फोल्डर बना दिया, ये हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर है। इसको आप चाहो तो प्रोजेक्ट का नाम दे दो, नेटफ्लिक्स दे दो नाम, कोई दिक्कत नहीं है। उसके अंदर आपको ये कमांड चलानी है। कौन सी कमांड चलानी है मैं एक बार जाके बता देता हूं। ये वाली कमांड चलानी है, npm install d tailwind css। मतलब npm का यूज करके मैं tailwind CSS को आपके फोल्डर में डाल रहा हूं। फिर npx tailwind init का यूज करके एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल जनरेट करनी है। उस फाइल में बताया गया कि आपको src folder के अंदर HTML और जावास्क्रिप्ट की फाइल पे काम करना है, ये कोड उठा के डाल देना है। और फिर आपको एक src नाम का फोल्डर क्रिएट करना है। फोल्डर नहीं बना है, मैंने क्रिएट किया। उसके अंदर input.css file बनेगी, उसके अंदर ये 3 लाइन लिखनी है और 3 लाइन लिखने के बाद ये जो कोड है ये कोड कमांड पे चलाना है। ये कमांड क्या करेगा, input.css को जनरेट कर देगा, उसका कोड जनरेट करके आउटपुट में डाल देगा। और फिर आप एक HTML file बनाएंगे, उस HTML file में आप output.css को कनेक्ट करेंगे, इससे आपका टेलविंड आपके फोल्डर में आ जाएगा और आप इसको आसानी से क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो अभी के पार्ट में यही बताया गया कि आप टेलविंड CSS को आप अपने फोल्डर में कैसे यूज करते हैं। इसके साथ में आप लोगों के लिए स्पेशल अनाउंसमेंट है, अगर आप भी फुल स्टैक वेब डेवलपर बनना चाहते हैं तो WsCube Tech आप सभी के लिए लेकर आ गया है फुल स्टैक वेब डेवलपमेंट का ऑनलाइन बैच।
यहाँ पे आप वेबसाइट बनाना, वेब एप्लीकेशन बनाना, मोबाइल रिस्पॉन्सिव वेबसाइट बनाना, एपीआई बनाना, वेब सर्विसेज बनाना और प्रोग्रेसिव वेब ऐप बनाना, ये सारी चीजें आप सीखेंगे। ये जो कोर्स है ये कोर्स आप लोगों के लिए दो पार्ट में डिवाइड है, फ्रंट एंड और back end. Front end back end मिला के आप बहुत सारी वेबसाइट और वेब एप्लीकेशन बनाएंगे, जिसमें आप जोमेटो का क्लोन, मिंत्रा का क्लोन, रेड बस, लिंक्डइन जैसा क्लोन, ऐसे बहुत सारी लाइव वेबसाइट जैसा क्लोन हमने रखा है जिससे आप लाइव प्रोजेक्ट जैसा एक्सपीरियंस ले पाए। इस कोर्स के अंदर लाइव क्लासेस होंगी, रिकॉर्डिंग आपको डे वाइज प्रोवाइड होंगी, यहाँ पे नोट्स और क्विज भी दिए जाएंगे, इंटरव्यू प्रिपरेशन भी कराया जाएगा और आप लोगों से प्रोफेशनल रिज्यूम भी क्रिएट करवाया जाएगा जिससे आप कंपनी में अप्लाई कर सकें। फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप दिए हुए नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, जिससे हमारी टीम आपसे संपर्क करके और चीजों को क्लियर कर सके। ये स्पेशल ऑफर आप लोगों के लिए था। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पे। अगर ये प्रोसेस थोड़ा कंफ्यूजन वाला लगे तो आप सीडीएन का यूज करके काम करिए, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चल के वैसे भी रिएक्ट के साथ में टेलविंड को इंस्टॉल करने का तरीका दोबारा बताया जाएगा, वो तरीका मतलब रिएक्ट के साथ में चलेगा। अभी ये मान लीजिए कि आपकी बेसिक HTML की फाइल है, उसमें टेलविंड को यूज करना था। दो मेथड थे, पहला मेथड सीडीएन लगाना, दूसरा मेथड टेलविंड को अपने फोल्डर में रखना फिर यूज करना। इन दोनों मेथड से मैंने इन लॉजिक्स को क्या किया, जनरेट किया। चलिए ठीक है, thank you so much guys.